ऑडियो एक पुस्तक विवाहों के आदर्श और सिद्धांत, लेखक वेदमूर्ति तपोनिष्ठ पंडित श्री राम शर्मा आचार्य। टॉपिक विवाहों के आदर्श और सिद्धांत। विवाह उत्सव के लिए बुद्धि बेच क्यों दी जाए? किसी जीवित समाज और सजीव राष्ट्र को यह रीति नीति अपनानी ही पड़ती है कि वह अपनी आंतरिक दुर्बलताओं को समझे और उन्हें सुधारने के लिए साहसपूर्वक प्रयत्न करे। जिनमें यह प्रवृत्ति विकसित नहीं हुई, जिन्हें ढर्रे का जीवन जीते रहने की आदत है, वे पिछड़ जाते हैं। समय उन्हें पीछे छोड़कर बहुत आगे बढ़ जाता है और उन्हें अपनी भूल पर पछताते रह जाना पड़ता है। परिस्थितियों का सुधरना बिगड़ना विचारों के उत्कृष्ट निकृष्ट होने पर निर्भर है। मनुष्य की नब्बे प्रतिशत शक्ति उनके भीतर चेतन प्रदेश में भरी पड़ी रहती है। आदमी जैसा सोचता है, वैसी ही उसकी चेष्टाएँ होती हैं और जैसी चेष्टाएँ होती हैं, वैसी ही साधन सामग्री मिल जाती है और वैसी ही परिस्थितियाँ बन जाती हैं। व्यक्ति तथा समाज के उत्थान पतन की यही परिपाटी रही है और रहेगी। सैकड़ों वर्षों से चीन अफीमची बना चला आ रहा था। वहाँ लोगों को यह लत थी, जिसके कारण वे अपना बहुत कुछ गंवा चुके थे। उनने अपने आप को सुधारने एवं बदलने का क्रम बनाया तो पिछले तीस वर्षों में उस पिछड़े हुए देश ने आशातीत प्रगति करके दिखाई। अमेरिका सौ वर्ष पहले कहाँ था? रूस की पचास वर्ष पूर्व क्या स्थिति थी? इंग्लैंड की तीन सौ वर्ष पूर्व क्या परिस्थितियाँ थीं? अफ्रीका के नवोदित राष्ट्रों ने तीस वर्ष में कितनी मंजिल पार कर ली? इन तथ्यों को इतिहास के विद्यार्थी भली प्रकार जानते हैं। प्रगति का आकांक्षी प्रत्येक समाज अपने को आंतरिक दृष्टि से, भावनात्मक दृष्टि से समर्थ बनाने का प्रयत्न करता है। उस दिशा में उसे जितनी सफलता मिलती है, उतनी ही उसकी प्रगति भी संभव होती चली जाती है। विवेकशीलता आवश्यक। उदीयमान भारतीय राष्ट्र को अपनी प्रगति के लिए बहुमुखी पुरुषार्थ करना पड़ेगा। राजनैतिक स्वतंत्रता मिलने से तो उसे अपने आप को बनाने या बिगाड़ने मात्र का अधिकार मिला है। प्रगति तो हमारी कामना और बुद्धिमत्ता पर निर्भर करेगी। इसके लिए हमें सबसे पहले अपनी आंतरिक प्रगति करनी होगी। यह सोचना होगा कि प्रगति के पथ पर अवरोध उत्पन्न करने वाली हमारी दुर्बलताएँ क्या-क्या हैं और उन्हें किस प्रकार दूर किया जाए। जब तक इस प्रकार सोचना आरंभ न किया जाएगा, तब तक कुछ काम बनेगा नहीं। आर्थिक प्रगति एक बहुत ही गौण बात है। दुर्गुणी व्यक्ति आर्थिक उन्नति होने पर अपनी मूर्खताओं का और भी अधिक उग्र और भी अधिक भौंडा प्रदर्शन करते हैं। फलस्वरूप वे अधिक मात्रा में उपलब्ध धन से अधिक जल्दी सत्यानाश ही करते हैं। हमें प्रगति की ओर अग्रसर होना हो तो उन कारणों को खोज निकालना चाहिए जिन्होंने किसी समय संसार के सर्वोच्च शिखर पर विराजमान भारतीय समाज को आज दयनीय दुर्दशा के गर्त में धकेल दिया है।
इन दुर्बलताओं में सबसे बड़ी दुर्बलता यह है कि हम स्वतंत्र चिंतन की क्षमता खो बैठे हैं। गुण दोष की दृष्टि से किसी बात पर विचार करने की हमारी सामर्थ्य नष्ट हो गई है। वह साहस नहीं हो रहा जिसके आधार पर हम भूलों को सुधार सकें। जिस गलत रास्ते पर चल रहे हैं, उसी पर चलते जाते हैं। जानते हुए भी कि गलती हो रही है, उसे सुधारने का प्रयत्न न किया जाए, अनुपयुक्त लगने वाला ढर्रा भी ना बदला जाए तो यही समझना चाहिए कि इस समाज की स्वतंत्र चेतना चली गई एवं प्रौढ़ता उदय नहीं हुई। ऐसे लोग सपने भले ही बड़े बड़े देखते रहें, कुछ दूर भी आगे तक बढ़ सकेंगे, उसमें संदेह ही किया जाएगा। स्वतंत्र चिंतन का और अनौचित्य को बदलने का साहस, यही दो विशेषताएँ संसार के सजीव राष्ट्र को अपने भीतर उदय करनी पड़ी हैं। तभी वे बहुमुखी प्रतिभा की ओर अग्रसर होने में सफलता प्राप्त कर सके हैं। हमें भी इसी मार्ग पर चलना पड़ेगा। अपने पिछड़ेपन को छाती से चिपकाए रहने से तो हम दुर्दशा ग्रस्त ही बने रहेंगे। प्रगतिशील संसार हमारी मूर्ता का उपहास करता हुआ आगे निकल जाएगा और हम जिस तिस पर दोषारोपण करते हुए बैठे बैठे दुर्गति का रोना ही रोते रहेंगे। आंतरिक दुर्बलताओं को समझें। आंतरिक दुर्बलताओं में सामाजिक अस्त व्यस्तताओं के कारण होने वाली हानियों पर विचार न करना और जो विचार आवे भी उन्हें कार्य रूप में परिणत करने का साहस न करना हमारी एक बहुत भारी त्रुटि है। बेशक प्रबल मनस्वी लोग परिस्थितियों को बदल डालते हैं, पर साधारण जनता परिस्थितियों की गुलाम होती है। भेड़ चाल चलने वाले लोग ही अधिक होते हैं। इसलिए प्रबुद्ध चेतना संपन्न देशभक्त लोग सदा ही यह विचार करते हैं कि समाज में विकास उन्मुखी स्वस्थ परंपराएँ प्रचलित रहें। अनुपयुक्त प्रथाओं को हटाने के लिए सदा से मनीषी, दूरदर्शी एवं अग्रणी लोग समय समय पर प्रबल प्रयत्न करते रहते हैं कि विकृतियों के कारण जनसाधारण के चरित्र पर पड़ने वाले दुष्प्रभाव को रोका जा सके। आज इसी प्रकार के प्रबल प्रयत्नों की पुनः आवश्यकता उपस्थित हो रही है। नैतिक और भावनात्मक दृष्टि से हमारे पिछड़ेपन का एक बड़ा कारण हमारी सामाजिक स्थिति है। औसत व्यक्ति को परंपराओं के ढर्रे पर चलना पड़ता है। उस ढर्रे के दबाव में नैतिक और बौद्धिक उज्ज्वलता से भी उसे हाथ धोना पड़ता है। अतएव विचारशील लोगों के लिए यह आवश्यक ही होता है कि वे उन रूढ़ियों से लोहा लें जो राष्ट्र को खोखला करने के लिए जिम्मेदार हैं। भारतीय समाज पुराना है। पुराने मकान में लोनी भी लग जाती है और उसके गिर पड़ने का खतरा भी उत्पन्न हो जाता है। बुद्धिमान लोग समय रहते उसे सुधारने का प्रयत्न करते हैं। आज हमारे समाज रूपी भवन में अनेक स्थानों पर ऐसे गड्ढे और खोतर उत्पन्न हो गए हैं जिनकी मरम्मत अनिवार्य रूप से आवश्यक हो गई है। राष्ट्र को दुर्बल बनाने वाली कितने ही सामाजिक कुरीतियों ने हमें घेर रखा है और वे प्रगति के पथ पर भारी चट्टानों की तरह अड़कर बैठ गई हैं।
आज उनका हटाया जाना समय की सबसे बड़ी आवश्यकता है। प्रस्तुत सामाजिक बुराइयों के रहते हम ना तो समर्थ बन सकते हैं और न सशक्त। जब तक वे हमारी बर्बादी का सरंजाम जुटाए बैठी रहेंगी, तब तक आगे बढ़ सकना संभव भी कैसे होगा? कुरीतियाँ और अंध परंपराओं का बाहुल्य। हमारे समाज में भी कितनी ही कुरीतियाँ, अंध परंपराएँ और अनुपयुक्त मान्यताएँ घुसी बैठी हैं, उन सभी का सुधार आवश्यक है। सभ्य समाज की रचना तभी हो सकती है जब उसमें सभ्य प्रथा परंपरा प्रचलित हों। उन कुप्रथाओं में सबसे अधिक कष्टदायक, सबसे अधिक बर्बादी उपस्थित करने वाली कुप्रथा विवाहों के नाम पर होने वाली पैसे की बर्बादी को ही माना जा सकता है। किसी रोगी के शरीर में कई रोग होने पर भी सबसे पहले उस रोग की चिकित्सा करनी पड़ती है जो प्राण घातक संकट उपस्थित किए हुए है। प्राण बच जाने पर धीरे धीरे उसके मंद रोगों का भी उपचार होता रहता है। स्पष्टतः विवाह एक धर्म कृत्य है। दो प्राणी मिलकर नए समाज की रचना करते, परस्पर विलय द्वारा मानव जीवन की एक विशुद्ध शक्ति उत्पन्न करने के लिए व्रत धारण करते हैं। इस अवसर पर शपथ ग्रहण जैसा एक छोटा आयोजन हो, संक्षिप्त सा समारोह भी मनाया जाए तो उसका महत्व समझ में आता है। पर जब उसका असर इतना भयानक बन जाए, भार इतना बढ़ जाए कि उसे संभालते न बन पड़े तो निश्चय ही एक चिंताजनक बात है। शादी आज एक बर्बादी का कारण बनी हुई है। बार बार विचार करने पर भी ऐसी कोई उपयोगिता सूझ नहीं पड़ती जिसके लिए कि इतना खर्चीला आडंबर खड़ा किया जाए। गरीब देश के गरीब लोगों को अपने उत्सव समारोह भी गरीबों की तरह ही करने चाहिए ताकि उनकी आर्थिक स्थिति पर अनावश्यक दबाव न पड़े। पर दुर्भाग्य से आज ऐसी प्रथा परंपराएँ प्रचलित हैं जिनके कारण हर व्यक्ति को अपनी सामर्थ्य से कहीं अधिक पैसा इस झंझट में अकारण बर्बाद करना पड़ता है। यह बर्बादी व्यक्तियों एवं परिवारों की अत्यंत महत्वपूर्ण आवश्यकताओं से भी उन्हें वंचित रहने के लिए विवश करती है। विचारणीय बात यह है कि क्या इन परिस्थितियों को ऐसा ही बना रहने दिया जाए? क्या इस बर्बादी का ढर्रा ऐसे ही चलता रखा जाए? उत्तर में विवेकशीलता यही कहेगी कि जो रीति रिवाज हर दृष्टि से ओछे, गिरे, निकम्मे एवं मूर्खतापूर्ण हैं, उन्हें झाड़ बुहार कर कूड़े करकट के ढेर में फेंक दिया जाना चाहिए। सादगी से कम खर्च में यदि विवाह किए जाने लगे तो उसमें किसकी क्या हानि होगी, किसका क्या बिगड़ जाएगा? स्पष्ट है कि हानि का तो प्रश्न ही नहीं, हर दृष्टि से लाभ ही लाभ है। सरल और सादा विवाह उत्सव। यदि सीधे सरल ढंग से पूर्ण सादगी के साथ छोटे पारिवारिक उत्सवों की तरह विवाह शादी होने लगे तो इसमें किसी का कुछ भी अहित नहीं, वरन सबको सब प्रकार की सुविधा ही रहेगी।
कन्या के अभिभावकों को घर में बच्चे जन्मने पर जो शोभ होता है, वह फिर क्यों होगा? वे लड़का उत्पन्न होने की तरह लड़की के जन्म की भी खुशी मनावेंगे। जब विवाह के लिए जोड़ना जमा करना ही नहीं है तो वे अपनी बच्चियों के स्वास्थ्य वर्धन एवं शिक्षा व्यवस्था में उस पैसे को लगाने के लिए खुशी खुशी तैयार होंगे। जब यह प्रथा मिट जाएगी कि अच्छे लड़के अधिक पैसे देने पर ही मिलें तो स्वभावतः यह प्रतियोगिता शुरू होगी कि सुयोग्य कन्या को सुयोग्य वर ही प्राप्त करे। ऐसी दशा में प्रत्येक अभिभावक अपनी कन्या को अधिक सुयोग्य बनाने की प्रतिस्पर्धा में उतरेगा। यह स्वस्थ प्रतियोगिता लड़कियों के भविष्य को उज्जवल बनाएगी, नए सुसंस्कृत परिवारों का विकास करेगी तथा राष्ट्र की प्रगति में हर दृष्टि से सहायक होगी। सुयोग्य लड़कियाँ अपनी विशेषताओं के आधार पर पति के घर में सम्मान प्राप्त करेंगी। आज पशुओं की तरह बहुओं का जो उत्पीड़न होता है, उसके मूल में उनकी अयोग्यता ही होती है। अपने जीवन का भार स्वयं वहन कर सकने की क्षमता न होने से ससुराल ही उनके गुजारे का एकमात्र सहारा रह जाता है। बड़े से बड़ा उत्पीड़न सहने पर भी पशु की तरह उनके लिए यही एकमात्र आधार रहता है। लोग उनकी इस कमजोरी को समझते हैं और इसी कारण उन्हें दहेज आदि न मिलने पर अनावश्यक ढंग से सताने का साहस करते हैं। बेकार भार की तरह उसे मैके वालों के मत्थे मढ़ देते हैं। परित्यक्ताएँ केवल आजीवन आँसू बहाते रहने और अपने दुर्भाग्य का रोना रोते रहने के अतिरिक्त और कुछ नहीं कर सकती। यह दुर्गति केवल इसलिए होती है क्योंकि उनकी शिक्षा एवं योग्यता नहीं के बराबर होती है। यदि वे सुयोग्य, सुशिक्षित रही होती तो ससुराल वाले भी उनकी उपयोगिता समझते और तिरस्कार करने का भाव भी मन में न लाते। कदाचित ऐसा कोई संकट भी आता हो, कम से कम अपने पैरों पर खड़े होकर अपना निर्वाह कर सकने में तो समर्थ रही होती। उसे उपयोगी कार्यों में लगावें। दहेज के लिए पैसे बचाने से निवृत्त अभिभावक स्वभावतः अपनी बच्चियों के भविष्य के बारे में सोचेंगे और जो पैसा उन्हें विवाह में लगाना था उसे कन्याओं की योग्यता बढ़ाने में व्यय करेंगे। इस दृष्टिकोण के कारण जिन लड़कियों को सुयोग्य बना दिया गया, वे पिता के दिए हुए इस अनुदान को आजीवन अपने साथ रखे रहेंगी। ससुराल वाले भी उसे छीन न सकेंगे। बच्ची अपने अभिभावकों की बुद्धिमत्ता एवं उदारता के आधार पर कितनी अधिक संतुष्ट रही होगी, जबकि दहेज के नाम पर दिए गए पैसे में से उसके हाथ छदाम भी नहीं रहती। कदाचित उसे किसी संकट में फंसना पड़ा तो पिता के द्वारा विवाह में खर्च की हुई संपत्ति तो दूसरों के मनोरंजन का आधार बनकर कहीं अन्यत्र चली गई होती है। बेचारी लड़कियाँ तो उस अनुदान से भी कोई लाभ नहीं उठा पाती, उन्हें सब प्रकार खाली हाथ ही रह जाना पड़ता है। यदि यह दहेज अनुदान उन्हें अपनी प्रतिभा विकसित करने के रूप में मिल गया होता तो वे कितनी प्रसन्न होती, यह कहने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए।
हर मुसीबत के समय उनकी यह सुयोग्यता उनके लिए वरदान बनी, सहायक बनी हुई होती, तब तिरस्कार भी उन्हें कहीं किसी का न सहना पड़ता।